Good morning to all of you. Next topic of chapter number chapter outcomes of democracy के अंदर हम बात करते हैं। लास्ट हमने बात की थी अकाउंटेबल, रिस्पॉन्सिबल और लेजिटिमेट गवर्नमेंट की। आज हम बात करते हैं इकोनॉमिक ग्रोथ एंड डेवलपमेंट की। देखिए, इकोनॉमिक ग्रोथ कब होगी, डेवलपमेंट कब होगा। इकोनॉमिक ग्रोथ होगी तो डेवलपमेंट होगा। इकोनॉमिक डेवलपमेंट डिपेंड करता है इकोनॉमिक कंडीशन के ऊपर। अगर इकोनॉमिक ग्रोथ आपकी नहीं है तो डेवलपमेंट आपका नहीं हो सकता। ग्रोथ आपकी दो तरह से हो सकती है, एक पॉजिटिव और दूसरी हो जाती है एक आपकी negative. Development always be positive, clear. Development हमेशा पॉजिटिव रहता है। इकोनॉमिक ग्रोथ आपकी पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों हो सकती है। फॉर एग्जांपल, आपकी हेल्थ बहुत अच्छी चल रही है, आप डाइट बहुत अच्छी ले रहे हैं, सुबह शाम आप मॉर्निंग वॉक भी करते हैं, एक्सरसाइज भी करते हैं, आपकी जो ग्रोथ है वो हमेशा पॉजिटिव रहेगी। लेकिन किसी वजह से आपको कोई डिजीज़ हो गया, आपको कोई बीमारी हो गया, तो उसकी वजह से आपकी डेथ है जो है, सॉरी, आपकी जो हेल्थ है वो डाउन होती चली जाएगी, तो जिस वजह से ग्रोथ तो होगी लेकिन आपकी नेगेटिव। ऐसी इकोनॉमिक कंडीशन अभी हम कोरोना टाइम पीरियड के अंदर देखते हैं जो कंट्री की इकोनॉमिक ग्रोथ है वो बहुत ज़्यादा डाउन आ गई। इंडिविजुअल स्टेट की, हर एक फैमिली की, हर एक स्टेट की जो इकोनॉमिक ग्रोथ है वो बहुत ज़्यादा डाउन आई। पैसे की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो गई है क्योंकि एम्प्लॉयमेंट नहीं रहा। पैसा डिपेंड करता है किसके ऊपर, जॉब के ऊपर। अब इकोनॉमिक ग्रोथ कब हो गया? वैसे तो आरबीआई के पास सारा पैसा है और गवर्नमेंट के अंडर काम कर रहा है, लेकिन वैसा नहीं होता। इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए क्या होता है, मैक्सिमम लोग जब तक वर्किंग पॉपुलेशन काम नहीं होगी, वर्किंग पॉपुलेशन आपको 15 टू 59 बताया था, जब तक ये मैक्सिमम काम नहीं करेगी जब तक इकोनॉमिक ग्रोथ नहीं हो सकती। ठीक है, तो कंट्री जो गवर्नमेंट को क्या क्या नीड होती है कि वो क्या कर, ट्राई करती है कि भाई क्या मैक्सिमम एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करें। जितना ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करेंगे, जितने ज़्यादा लोग वर्क करेंगे, उतनी ज़्यादा इकोनॉमिक ग्रोथ होगी। क्योंकि एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करेंगे तो उनको जॉब मिलेगी, जॉब मिलेगी तो उनके पास अर्निंग लेवल बढ़ेगा, लाइवलीहुड बढ़ेगी, और जब उनके पास पैसा आएगा तो उनकी परचेसिंग पावर बढ़ेगी। परचेसिंग पावर जब उनकी इंक्रीज होगी तो मार्केट से वो कमोडिटीज़ को, सामान को खरीदेंगे। जब वो सामान को खरीदेंगे तो वहाँ से फिर इंडस्ट्रीज़ रन करेंगी। ठीक है, तो इस तरह से एक सर्कल है, ये सर्कल का चलना बहुत ज़रूरी है। पैसे को आप कहीं पर भी स्टोर करके नहीं रख सकते हैं। तो इस तरह से इकोनॉमिक ग्रोथ होगा। और जब इकोनॉमिक ग्रोथ होगी, जब पैसा आएगा तो साथ में क्या होगा, डेवलपमेंट भी होगा। जब फॉर एग्जांपल हम एक इंडस्ट्री की अगर यूनिट बढ़ती है, उसका प्रोडक्शन बढ़ता है, तो धीरे धीरे वो ट्राई क्या करेगी कि वो थोड़ा सा अपनी इंडस्ट्रीज़ को और ज़्यादा एक्सपेंड करे, मैक्सिमम एरियाज़ के अंदर एक्सपेंड करे, मैं ठीक है, अपनी दो से ज़्यादा और इंडस्ट्रीज़ डेवलप करे, तो होगी डेवलपमेंट। ठीक है, तो पैसा आएगा तो डेवलपमेंट होगी, पैसा है आएगा जॉब से। तो अब मेन प्रॉब्लम इकोनॉमिक ग्रोथ की इंडिया के अंदर क्या आ रही है, जो मनी का जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो अनइवन है। अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन के कारण जो है मनी का जो अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन है, जिसके कारण इकोनॉमिक ग्रोथ नहीं हो पा रही। आपको एक 90-10 की रेशो मैंने आपको बताई थी, ठीक है, 90% लोगों के पास केवल 10% पैसा है और 10% लोगों के पास 90% पैसा है।
ठीक है, पैसे का डिस्ट्रीब्यूशन सही हो रहा है, पैसा एक जगह स्टोर है। जब तक लोग, मैंने बताया साइकिल नहीं चलेगी, जब तक मनी का जो सर्कुलेशन प्रॉपर वे से नहीं चलेगा, जब तक प्रॉब्लम आती ही रहेंगी, इकोनॉमिक ग्रोथ नहीं होगी, और इकोनॉमिक ग्रोथ नहीं होगी तो डेवलपमेंट नहीं होगा। इससे रिलेटेड आपको यहाँ पिक्चर दे रखी है, economic growth and income distribution and gain 2000 2006 के लिए। यहाँ पर देखो रिच, मिडल और पुअर कैटेगरी को एक कार्टून से दिखाया गया है। रिच की आप हेल्थ दे सकते हैं, मिडल की आप हेल्थ दे सकते हैं और पुअर की आप हेल्थ देख सकते हैं। यानी कि जो मैंने 90-10 की रेशो बताई वो इसको क्लियरली पूरा कर रही है। यानी 10% लोगों के पास 90% पैसा, रिच बहुत ज़्यादा रिच है वो होते जा रहे हैं डेली, और उनके पास मैक्सिमम पैसा है, उनके यूज़ से बहुत कई गुना ज़्यादा उनके पास पैसा है। मिडल है, उनके पास पैसे की कमी है, जो कि वर्किंग जो आपका है, अगर हम वर्किंग पॉपुलेशन की बात करते हैं 15 टू 59 की, और वर्किंग लेवल की बात करते हैं, कैटेगरी बात करते हैं, तो जो मिडल हमारी पॉपुलेशन है और जो हमारी पुअर पॉपुलेशन, देखो काम करने वाली यही पॉपुलेशन है। रिच वाले जो पॉपुलेशन है एक तरह से वो तो बैठ के खाती है, वो तो एक तरह से ओनर का काम कर रही है, उसने तो केवल ऑर्डर बनाने हैं, अपनी जो उन्होंने जो भी चीज़ स्टार्ट कर रखी है उसके लिए पॉलिसीज़ बनानी है, काम किसने करना है, मिडल और पुअर ने। और जब वो उसके काम का प्रॉपर उसको पैसा उसको प्रोवाइड नहीं करेंगे तो यही सिचुएशन बनेगी और 90-10 की रेशियो ही डेवलप होगी। जब आप जिस किसी से काम करा रहे हैं, अगर उसका प्रॉपर उसको आप उसको सैलरी वेजेस जो भी उसकी बनती हैं, अगर वो उसको आप प्रॉपर वे से एक सिस्टम से उसको पूरी प्रोवाइड करेंगे, तो इस तरह की सिचुएशन, इस तरह का कार्टून उसके बाद डेवलप नहीं होगा। तो इंडिया के अंदर क्या रिच ही डेवलप होते जा रहे हैं, रिच की ही इकोनॉमिक ग्रोथ हो रही है, और जबकि वर्किंग हमारा मिडल और पुअर है। तो जब तक ये डिस्ट्रीब्यूशन जो मैंने आपको बताया कि अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन है, जब तक ये आपका इवन डिस्ट्रीब्यूशन नहीं होगा तब तक आपका डेवलपमेंट नहीं हो सकता। गवर्नमेंट लगातार ट्राई करती जा रही है कि भी किसी तरह से इसको लेवल को इक्वल किया जाए, लेकिन इसको इक्वल करने के लिए क्या होगा कि जो सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट निकल के आता है, मनी का जो डिस्ट्रीब्यूशन है उसको आपने क्या करना पड़ेगा, इवन करना पड़ेगा। तो आज आप इस टॉपिक को रीड करेंगे, इकोनॉमिक ग्रोथ एंड डेवलपमेंट को short question answer find out करेंगे। Thank you.